गुरुवार की रात 10 बजे खापरखेड़ा चनकापुर निवासी प्रदीप अभिमन्यु साखरे और उसके दो दोस्त होंडा सिटी कार से खापरखेड़ा मार्ग से होते हुए पारशिवनी की तरफ जा रहे थे।
कन्हा नदी का पुलिया क्रॉस करने के पश्चात पारडी गांव समीप तीन अज्ञात युवकों ने दोपहिया वाहन रास्ते पर खड़ी कर इनको रोका। गाड़ी के रुकते ही तीनों अज्ञात युवकों ने चाकू दिखाकर प्रदीप और उनके दोस्त के पास से सोने की चैन, सोने की ब्रेसलेट, सोने की अंगूठी, सोने की कान की बाली और मोबाइल फोन करीब तीन लाख का माल लूट लिया। माल लूट कर तीनों आरोपी दोपहिया वाहन से भाग गए। प्रदीप और उनके दो दोस्तों ने पारशिवनी थाने जाकर शिकायत दर्ज की। पुलिस अधीक्षक राकेश ओला, नागपुर ग्रामीण इनके आदेश से स्थानीय अपराध शाखा की टीम, पुलिस निरीक्षक अनिल जितावार इनके मार्गदर्शन में आरोपियों को ढूंढने निकली। इस घटना में लिप्त आरोपी रमेश उर्फ पुट्टी रामकिशन रविदास पकड़ा गया। उससे पूछताछ करने पर इस घटना में सिल्लेवाड़ा निवासी शहजाद नसीमुद्दीन सिद्दीकी, वलनी निवासी टीपू उर्फ शाकिर अली वल हसमत अली इरदीसी और देहगांव निवासी आशीष विजय शास्त्री शामिल होने का पता चला। स्थानिक अपराध शाखा की टीम ने टीपू उर्फ शाकिर अली वल हसमत अली इदरीसी को रविवार को किले कोलार जलदर्शन बार के पास पकड़ा। पुलिस ने टीपू के पास से लूटा हुआ माल जब्त कर लिया। टीपू के पास से चाकू भी पुलिस जब्त कर लिया है। आरोपी रमेश और टीपू को स्थानिक अपराध शाखा की टीम ने पारशिवनी पुलिस को आगे की कार्रवाई करने हेतु सुपुर्द कर दिया है, जबकि बाकी के तीनों आरोपी पारशिवनी पुलिस के कस्टडी में थे। यह कार्रवाई पुलिस अधीक्षक राकेश ओला, अपर पुलिस अधीक्षक राहुल माकनीकर इनके मार्गदर्शन में पुलिस निरीक्षक अनिल जितावार, सहायक पुलिस निरीक्षक राजीव कर्मलवार, पुलिस निरीक्षक सचिन मते, जावेद खान, सहायक फौजदार लक्ष्मी प्रसाद दुबे, हेड कांस्टेबल विनोद काले, सिपाही शैलेश यादव, अरविंद भगत, सत्यशील कोठारे, वीरेंद्र नरड, प्रणय बनाफर, सतीश राठौड़, साहेबराव बहाले इन्होंने की। INBCN के लिए पुलिस अधीक्षक कार्यालय नागपुर ग्रामीण से अरुण महाजन की रिपोर्ट।